हेलो फ्रेंट्स, स्वागत है आपका आपके अपनी चैनल उपचार नुसके में हम उपचार नुसके चैनल में रुजाना एक लेटिस वीडियो अपलोट करते हैं अगर आप हमसे जुरना चाहते हैं तो उपचार नुसके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको हमारे द्वारा अप्लोड की गई वीडियो सबसे पहले देखने को मिलें आसार शुकल प्रदोश दो हजार बाईस ग्यारा या बारा जुलाई जाने सही तिथी प्रदोश काल पूजा मुरेत आज जरूर करें ये एक काम शास्रों में भगवान शीव की पूजा का विशेश महत्वे है, प्रतेक माहा की त्रयुदशी तिथी को प्रदोश वृत किया जाता है, या तिती भगवान शीव को समर्पित है, पंचांग के अनुसार इस साल असार माहा सुक्लपक्ष की त्रयुदशी तिथी 11 जूलाई तों प्रदोश होगा इस बार असार महा का यह प्रदोश्वरत बहुत महत पुर्ण होने वाला है क्योंकि इस दिन चार शुब्योग बन रहे हैं प्रदोश्वरत में भगवान भोली नात की अराधना करने से जीवन में सुख शांति और सम्रिधी आती है आज हम आपको साल 2022 असार शुख प्रदोश्वरति थी। पुजा मूरत, पुजा विधि, महत पॉर इस दिन के जाने वाले महा उपाई के बारे में बताएंगे। असार शुक्ल प्रदोश वरत शुब मुरत दो हजार बाइस साल दो हजार बाइस में असार शुक्ल प्रदोश वरत 11 जुलाई सोंबार को रखा जाएगा प्रदोश वरत पुजा का शुब मुरत होगा 11 जुलाई सायंकाल 6 बच कर 41 मिनट से रातरी 8 बच कर 58 मिनट तक आसार शुक्ल 23 प्रारंब होगी 11 जुलाई प्रातकाल 11 बचकर 13 मिनट पर आसार शुक्ल 23 समाप्त होगी 12 जुलाई प्रातकाल 7 बचकर 46 मिनट पर आसार सोम प्रदोश पूजा विधी सबसे पहले शिर जी का गंगा जल मिले जल से अभिशेक कर उन्हें बेल पत्र, अक्षत, फल फूल, धूब दीब, चंदन, पांसुपारी अर्पित करें, मा पारवती को श्रिंगार सामगरी अर्पित करें, अब खीर का भोग लगाएं अंत में सोम प्रदोश व्रत कता पढ़कर आर्थी करें और पूजा के बाद व्रत का पारण करना चाहिए सोम प्रदोश महत्व, धार्मिक मानिता अनुसार सोम प्रदोश व्रत अकंड सौभागी की प्राप्ति के लिए किया जाता है, इस दिन जया पारवती व्रत भी रखा जाता है, मानिता है कि असार महा की तरवदशी के दिन व्रत करने से भगवान भूले नात के सांथ साथ म माता पारवती की कृपा भी प्राप्त होती है महिलाओं द्वारा इस दिन अखंड सौभाग्य और सुख सम्रदी के लिए जया पारवती का व्रत भी रखा जाता है सोम प्रदोश उपाए इस बार असार महिने के सोम प्रदोश के दिन सोम पुष्य आईश्मान योग सौभाग्य योग सरवार्थ सिद्धी योग का होना बेहत शुब है इन योगों में सोम प्रदोश के दिन भगवान शिव का गाय के दूट से ओम नमर शिवाय मंतर का जाप करते हुए अभिशेख करें इससे परिवार में सुख सम्रदी आती है सोम प्रदोश के दिन शिव जी को बेला के फूल चड़ाएं इससे मन पसंद जीवन साथी की प्राप्ती होती है तो वहीं हर श्रिंगार के फूलों से शिव जी का पूजन करने पर आर्थिक लाब होता है सोम प्रदोश के दिन महाम रिति उन्जय मंतर का 108 बार जाप करने से स्वास्तिला प्राप्त होते हैं पानी में काले तिल मिलाकर शिवलिंग का अभिशेख करने से मनोकामना पूरी होती है सोम प्रदोश के दिन शाम के समय लाल गुलाब के फूल चंदन के इत्र के साथ पती पतनी दोनों को मिलकर भगवान शिव को नमा शिवाय का जापकर अरपड़ करने से गाम पती जीवन में वधूरता आती है इस दिन जया पारवती व्रद भी किया जाता है इसलिए मा पारवती को सोहा की सामगरे अरपित करने से सौभागे की प्रापती होती है अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सभी जानकारियां पसंद आई हो तो आप उप्चार्ण उसके चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शियर करना ना भूले